वेलकम बैक टू माई चैनल इजी सीख आज हम गाजर का हल्वा बनाए हैं आप कई बार हल्वा बनाए होंगे आज हम इंस्टेट जेटपट बनने वाला अपना टेश्टी हल्वा बनाएंगे जिसमें हम न खोवा डालेंगे न दूद न मलाई आईए देखते हैं कैसे बनेगा इस हल्वा को हम कूकर में बनाएंगे जिससे हैं हमारा हल्वा जल्दी और कम समय में बनेगा कूकर जब गर्म हो जाएगा जिसमें हम दो चम्मच देशी घी डाल देंगे घी जैसे ही पिख लेगा दो इलाची को अच्छे तरकी से कूट कर चिलका सही डाल देते हैं जिससे हल्वा में बहुत अच्छा इलाची का फ्लेवर आएगा और इसमें हम कटे हुए गाजर को डालेंगे गाजर आप चाहें बारिक ग्रेट करके डालें चाहे छोटे-छोटे पीस में काट कर डालें हम चीप्स वाले कटर से इनको बहुत ही पतला स्लाइस के रूप में काट लिये हैं जिससे हल्वा हमारा कम मेहनत में और बहुत ही टेस्टी बने हैं पतले स्लाइस में काटने से या बहुत ही जल्दी गलेंगे इसलिए हम इंको पतला काटे हैं सभी गाजर को हम खुकर में डाल देंगे और कुछ देर हम खी के साथ भूनेंगे जब हम कड़ाई में ग्रेट किये हुए हल्वा को बनाते हैं तो उसको हम काफी देर तक भूनते हैं इनको हमें जादा भूनना नहीं है लेकिन हल्वा में भी टेस्ट अच्छा है उसके लिए इनको हम तीन से चार मिनट भून लेंगे जिससे गाजर में जो कच्चापन का टेस्ट रहता है वह निकल जाए और हल्वा में बाद में उसका टेस्ट ना आए तिन से चार मिनेट बुनने के बाद हम देखेंगे कि गाजर कुछ हमारे गल गए हैं और यह मौश्रबडी हो गए हैं अब इसमें हम आदा कप पानी डालेंगे आप इसमें इतना ही दूद भी डाल सकते हैं लेकिन कभी-कभी दूद हमारा कूकर में फट जाता है इसलिए हम इसमें सिल्क पानी डालकर सिटी लगाने के लिए दिमें आज पर रख देंगे और दो सिटी आने तक हम इंतिजार करेंगे जब इसका प्रेसर निकल जाएगा तब हम कूकर का ढखकर खोलेंगे और देखेंगे गाजर हमारा अच्छे से गल गए हैं पतला काटने के वज़े से यह बहुत ही जल्दी और बहुत अच्छे से मैसी हो जाते हैं इस तरके से इसमें ज़्यादा पानी भी नहीं है इसलिए आप पानी डालते समय ध्यान रखेंगे यह पानी जादा ना रहें और इनको हम अच्छे से मैस करते हुए चला लेंगे आप चाहें तो मैसर से मैस करें नहीं तो आप इस समय कल्चर ले लें और हल्वा को चलाते भी रहें और मैस करते भी रहें और मीठा के लिए इसमें हम 100 ग्राम चीनी डाल देंगे और चीनी को हम गाजर में मिक्स करेंगे चीनी कुछी देर में मिक्स हो जाएगा, चीनी हमारा पानी छोड़ेगा, लेकिन इनको हम हाई फ्लेम पर ही बनाएंगे, क्योंकि गाजर को हमें पकाना नहीं है, यह तो पका ही है, सिर्फ इनको ड्राइ करना है, और इसमें हम कटे हुए ड्राइ फूट को डाल देंगे, जि हल्वा को बना सकते हैं, लेकिन हम यह सब चीज नहीं डालेंगे, फिर भी हल्वा हमारा टेश्टी हो, और देखने में बजार जैसा, खोएदार हो, उसके लिए इसमें हम एक चीज डालेंगे, जिससे हल्वा हमारा टेश्टी तो बनता ही है, लेकिन बहुत ही कप समय में भ बिलाते रहते हैं इस तर्की से हम मिलाएंगे जिससे मिल्क पॉडर मिक्स भी हो जाते हैं और छोटे-छोटे घुटके में भी रहेंगे जो बाद में देखने में हमारे खोए के टेक्चर के तरह लगेंगे अगर बड़े बड़े गुटके हो जाएं तो रुखो आप मैस्क करते रहें जिससे गुटका हमारा छोटा छोटा पीस में बना रहें इस तरगे से हम एक एक दो दो चमबच मिल्क पॉडर को डाल कर गाजर में मिला लिये हैं और मिक्स होकर या अच्छे से ड्राई भी हो गया है और कुछ देर में ही मिल्क पॉडर भी गाजर के साथ पक कर रेडी हो गया है इस तरगे से या हमारा ड्राई टेश्टी हल्वा बन के त्यार हो गया है देखने में लगता है कि इसमें हम खोए डाले हैं और खाने में भी यह काफी टेश्टी लगता है, एक अलगी स्वाद इसमें आता है, और बहुत ही जटपट बनकर भी त्यार हो जाता है, अगर आपके पास दूद नहीं है, पनीर नहीं है, मलाई नहीं है, तो आप इस तरह के से मिल्क पाउडर के साथ बहुत ही टेश्टी हल हल्वा को बना सकते हैं, आप हल्वा को गर्म खाएं या ठंडा खाएं, इसमें डलेवे मिल्क पाउडर अरिदम खुए के तरह हो जाते हैं, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, सेर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ने किये हैं, तो अगला वीडियो देख को सस्क्राइब करें